टीवी सच साहस सरोकार देखे किस तरह सिक्षा मित्रों ने 2024 के आगाज का संदेश दिया और क्या कर रही है उनकी मांगे क्या है उनकी मांगे देखे रैली इस्थर से प्राइम टीवी की ग्राउंड रिपोर्ट दो हज़ा उपी के तमाम जिलो से आये शिक्षा मित्रों का आज महा सम्मेला नहलं लखनों में और यहाँ पर स्रैक्ड़ों की पूर gonna मरए फ़ेस्टा ऑफ हो उसके बावजूद इनकी मांगे पूरी होंगी नियमती करण को लेकर जो मांगे थी वो हैद Almac नहरा पर सत कवा दो कोसेल किशोर पहुंचे हैं लखनों के सांसाइब और राजमंत्री भी हैं आप देख सकते हैं कि किस तरह से भारी दूर दूरत का मैदानों में देख सकते हैं अभी भी कई लोग यहां पर आ रहे हैं और लगतार आ रहे हैं कुल मिला के देखा जाए तो यह महा सम्मेलन सफल पताय जा रहा है अभी का सांसाइब कोसल कि सोर्थ से भी बात हुए उन्हों ने यह कहा कि यह कोई प्रदर्शन नहीं है यह महा सम्मेलन है सिक्षा मित्रों का इससे पहले उनका जो मांदी हुआ करता था पैसित 3500 हुआ करता था उसके बाद उन्होंने दस हजार किया उसक चतर जिलों से आए अन्य लोग भी हैं तमाम लोग हैं आपकर हमाई साथ कार करता है या भाई साव है क्या शुब नाम है वह इसका सुष्ष ल कुमार लया दो प्रदेश महामांतर उत्त्रप्रदेस पराथमिक सिच्छा मित्रों के बारे में बातचीत बंग थी पहल की है हम लोगों को समस्याओं को समझा है उन समस्याओं को केन सरकार और प्रदेश सरकार में ले जाएंगे और हमें पूरी उम्मिद है कि मानी मंत्री के नित्रत्त में सिच्छा मित्रों को सम्मान मिलेगा पूरा वेतन मान मिलेगा और इस्थाई करण की बात होगी यह हम पूरा मानी मंत्री पब्रोजा चुंकि मानी मंत्री जीने पहले वी सिच्छा मित्रों की काफी लटाई लई है। नियमती करण को लेकर बात चल रही है क्योंकि अभी कुछ बात ये भी आ रही है कि जो सिक्षा मित्रों का जो मानदे है वो बढ़ाए गया सरकार के द्वारा लेकिन कहने का एक कारोप भी लगते हैं कि उनका मानदे बहुत पहले ज़ादा था लेकिन अब कम हो चुका है तो इस पर क्या कुछ कहें गया जी देखिए सिच्छा में तो जब सहाय का द्यापक बनाए गए तो 40,000 रुपए पाने लेगे थे लेकिन मानी सुप्रियम कोट के आदे से वह आपस रिवर्ट हो गए और राज सरकार के ऊपर छोड़ दिया कि आप इनको चाहे जो करें तो राज सरकार ने तत्काली रूप में 3500 से 10,000 दिया लेकिन 10,000 बढ़े हुए भी पांच साल हो गए और इस पांच साल में जमीन से आस्मान पे महँगाई पहुंच गई जब इसली सरकार को कोई फॉल्ट बता रहें का देखिए अब यह नियम कानून तो अधिकारी बनाते हैं सरकार ने तो सरकार हैं जो हम पढ़ाई रहें सिच्चा के बराबर काम कर रहें तो सिच्चा के बराबर हमको वेतन देखिए और कहना चाहां गुरू भी ना ज्यान कहा एक वैसा बहुत शंकर्टिवारी वाराड़सी जिले से हूं महामंत्री हूं पनारत से यहां चले आए कि शायद सरकार हमारे उपर कुछ हाथ रख दे तो हमारा भी भला हो जाए हम बच्चों का भविष्ट बनाते इश्वर हम लोग का भविष्ट सुदार दे तो बहुत अच्छी बात होगी है क्या लगता है के इंदर में मोधी गवर्मेंट आई ये दूसरी बार है राज मे है तो बहुत ये पहले फैसला भुट नहीं होना चाहिए अब आपकी बिल्कूल को बहुत पहले वना चाहिए था और समझ जाएं कि काफी टाइम जा रहा है बहुत से लोग तो रेटाइर मेंट के लगो होते हैं बहुत बहुत लेट हो जाएंगा है कुछ एक और भाई हैं वो कहां से आया है भाई साब मैं पुरसोत्तम निसाद जनपत बलराम पुरी धर्ती से आया हूँ कम शब्दों में आप से ज़्यादा बात पूछूँगा ये बताईए उमीदे लेके आये हूँगे जाहर सी बाते लखनों हैं और यहाँ पर सेक्ड़ों की तादात में लोग आये हैं कुछ उमीदे लेके आये हूँग क्या उमीदे हैं आपको यहाँ पर हम लोगों को मानने योगी जी से और मानने मोदी जी से बहुत जादा उम्यदे हैं हमारे भाई बहन कोई ऐसा दिन नहीं जाता है जिसमें उनकी जानना जाती हो उनकी जीवन की रच्छा के लिए मैं चाहूंगा आप लोगों के माध्यम से कि हमारे सिच्छामित्र भाईयों की आवाज वहां तक पहुँचे और एक बिधिक रूप में न्या संगत तरीके से उनका जो है हम लोगों का एक भविष सुरचित किया जाए जिससे की भविष में कि इतना बड़ा सम्मेलन करने के क्या उशक्ता है कि जब सरकार आपके साथ है सरकार को आपने वोट दिया है सरकार के पक्ष में हैं आप लोग हैं उसके बावजूद ये महा सम्मेलन की क्या जरूत पड़ागी बताए देखिए हम लोगों के साथ राजनीती हुई है कुछ लोगों के कृत्तियों के कारण हम लोग राजनीत के फुटवाल बने हुए है और एक टाइग लगा दिया गया हम लोगों के उपर सरार्थी तत्तों के द्वारा कि ये एक पार्टी विसेस के हैं सिच्छामित्र जबकि हम लोग खुलके भाजपा का केंदर में भी सरकार बनाएं मानी योगी जी की भी दुबारा सरकार बनाएं लेकिन एक संदेश अलग तरीके से गया कि आप लोगों के उपर एक टाइग लगा है एक विसेस पार्टी का उस टाइग को धोने के लिए हम लोगे महासम्मेलन बुलाएं हैं और भबिस में उम्मीद है कि मानी योगी जी का आ प्राटी अपने कारकरता हो क्यों थी आप लोग सिक्षक हैं वह कहते हैं गुरू बिना ज्यान कहां उससे बहतर कुछ नहीं है महबाब से उपर दर्दा दिया जाता शिक्षक को एक और भाई साब इंसे बात करेंगा आप भी सिक्षक है कि कुछ और है कार करता है या पर क् हम आचम्रू था हां कि कंक्वूंधर के खरकेश क्रूम भाईस उनके संवेन में हम लोगों का सब्सक्राइट हों कि इतना हुआ तो है कि यह है कि नहीं है कि है अलगी existed प्रदेश के मुखिया है और राजा है तो राजा से ही लोग मांगते हैं आठ साल होने को हैं सरकार को आठ साल से उपर हो चुका है और मैं केंदर की बात कर रहा हूं और इदर सीम योगी को सत्रा पांच तमाम चीजिए हो चुकी इनको भी अच्छा कासा कारकाल हो चुका है वह किवार की सरकार ऑ 24 का चुनाओ मैं साल से 24 में क्या लगता है सरकार हम भाजबा सरकार के साथ हैं और हमारा न्याइक करेगा में जहिंतरा डिंपल प्रांस अंगठन मंत्री चलिए बहुत बात है मैं आप से बात करूंगा एक बार फिर से अपने कामरा पर नजारा किस तरह से दिखाएं कि यहां पर भीड बढ़ती जा रही है लोग आ रहे हैं सांसद जी यहां पर है कॉंसल कि शोर है सांसद है लखनों से सांसद है लखनों से सांसद है वो भी यहां पहुंचे हैं उन्होंने आश्वाशन दिया है लोगों को सिक्षा मित्रों को आश्वाशन दिया है कि वो उनके बारे में पुरी तरह सा सोचेंगे बहुत दूर तक आप देख सकते हैं कि यहां पर लोग ए एक कहते हैं हैं कि एक एकता का परिचे भिख दे रहे हैं कि अवाज़ दो हमें एक हैं जाहिर सी बात है बहुत सारी उमीद sąवरी होंगी वहीं अब कि बहुत जल्द सिक्षा मित्रों के लिए सोचा जाएगा क्योंकि इससे पहले भी सोचा गया है आप से भी बात कर लेता हूं क्या शुब नाम भी आपका मैं प्रदेश अध्या नहीं लिए उत्तर पर दुरत बीटी सिचेश्चान सांसा जी ने मीडिया को बाइट दी ठीक ह सभी संख्षा मित्रों के बारे में बहुत जल्दी सो चेंगे और दूसरी बात है कि एक यह नहीं उन्हे कहा कि महावा चुद्न से में इस महा सम्मेलन से सभी संग्ठन एक मंज प्याए और उमीद जाकिती है कि मानी मुख्यमंत्री जी इस सम्मेलन को देखते होंगे कहीं ने कहीं से आप लोग के माध्यम से और सिच्छा मित्रों के भविष्ट पे कुछ उचित निड़ा लेंगे माने मंत्री जीन ने जो कहा है वो अपने अस्तर से ठीक ही काया है लेकिन इनकों इस उमीद से हम लोग बलाए हैं कि हम सिच्छा मित्रों का जो इस्तती खराब चल लए है उसको सुधारनाने में हमारी पहर भी करें आप कहा से आएं मैं देश्जन पद्द्वरियां से हूं सिच्छा मित्रों की इससे पहले भी कई सम्मेलन हो चुके हैं और अब तक को निसकर्स ने निकल पाया मैं आप से एक व्यक्तिगत सवाल पूछना चाहूंगा कि इतना समय क्यों लग गया सेंटर गॉर्णमेंट भी है बीजेपी की और स्टेट गॉर्णमेंट भी है लिकर इतना समय मुझे हिसाब से लगना नहीं चीए था क्यों लगा फिर देखिए कहीं न कहीं हमारा तालमेल खराब हो गया था और इस तालमेल बनाने के लिए हम दो सोच रहे हैं और जो भी सम अर्वेंट का उत्विण हो रहा है और हम उमीद करते हैं मुख्यमंतर जी सिख्षामिटर को ध्यान दें और इनका बिनीमित करण करने का कारिकर है चली बहुत अच्छी बात है आपने देखा कि किस तरह से यहां पर लोगोंने हम से बात करी जो सिक्षामित्र थे ऊपर वहार कोई और फिलाल देखने वली बात ये भी होगी दिल्चस होगी कि सांसद जो कौसल को शोर है उन्होंने बहुत एक आशवाशन दिया है कि जो सिक्षा मित्रों की मांगे हैं बहुत जल्दी पूरी होंगी लेकिन फिलाल सबसे बड़ा सवाल ये भी उड़ता है कि विगत कई सालों से बीजेपी की सरकार है सेंटर में और स्टेट में उसके बावजूद भी ये समस्या अभी तक हल क्यों नहीं हो पाए कैमरा बनीजस के साथ सागत अपा प्राइंटी विलखार सर पहली बात तो मांग हम नहीं लेके आए हैं क्योंकि मांग सरकार को विद्वत पता है आज सरकार के साथ हमारा महा सम्मेलन था वह हमारी पीड़ा से पूरी तरह से आउगत है इतने वर्सों से हम लोग बेसिक सिच्छा में सेवा दे रहे हैं बेसिक सिच्छा की नियू है हम लोग हमारी पीड़ा से सरकार पूरी तरह सो वाकिफ है आज सरकार के साथ हमारा सम्मेलन थै और हमें पूर्ण विश्वास है कि सरकार हम लोग black il can में रखते हुए हमें हमें पूरा हमारा मान सम्मान से चकपत सम्मान हमें वापिस करेगी हमें देगी यह हमारे अपनी मुख्या से अपील भी है और विश्वास सर्कार ने मंत्री जी ने बहुत अच्छी बात कि नियमेती करने अगर हम लोग करन करके हमारा निश्चित बेतन परिवार के साथ है और सरकार हमारे हीतों को ध्यामे रखते हुए हमारे निश्चित ही कुछ अच्छा कदम उठाएगी इसके हमें पूर्ण विस्वास पूर्ण उमीद है और हम सिक्षामित बेसिक शिक्षा के परिवार के निव हैं मैं दोल पंक्तियां अपनी पढ़ना चा हम निव हैं बेसिक सिख्षा की तस्वीर बदल देंगे बेसिक परिवार के बच्चों की तकदीर बदल देंगे एक अवसर देदो योगी जी तासीर बदल देंगे माना वरसों से सापित हैं परिलक्ष राम सा साधे हैं अर्दास यही मुख्या तुम से सम्मान हमारा दे दीजे हम निव हैं बेसिक सिख्षा की तस्वीर बदल देंगे एक अवसर देदो योगी जी तासीर बदल देंगे के बहुत बहुत धन्यबाद नहीं ऐसा कुछ नहीं है यह आज का जो कारिक्रम है यह सिख्षा मित्रों का महा संबेलन है और यह कारिक्रम हमारे माननिय मंत्री जी के एक तरीके से उनके सफल मार्ग दर्सन में हुआ है पहले हमारे संगठन के आदड़िये विशनात कुस्वाहा जी श्री उमेश पांडे जी मंत्री जी से बार-बार मिलते रहे निवेदन करते रहे कि सरकार से अपने समाज के उधार हित क्योंकि सिख्षा में 20 बरस से इंतजार में जी रहा है बहुत अल्प मांदे पर कारी कर रहा है ऐसा कारी कर रहा है 50,000 का कारी 10,000 पर हमसे लिया जाता है तो हमारे संगठन के प करें आदध्री माननीय मंत्री कौशल किसोर सिंग्जी ने हम लोगों से असपस्ट सब्दों में कहा कि आप लोग सभी लोग एक ऐसा कारीकरम करिए जिसमे सभी सिच्छामित्र आएं उसी के क्रम में आज ये सिच्छामित्रों का महा संबेलन हुआ है और हम लोगों को उम्मीद है कि हम लोगों का जो कुछ भी उद्धार हो सकता है सरकार जरूर करेगी भविश्य में अगर आव सकता हैं पड़ी तो सिच्छामित्र एक बार पुनह मानिये सरकार के सरण में इसी रामाभाई मैदान में और लंबी संख्या के साथ उपस्थित होगा कि अभी तक जो था सिच्छामित्रों का कोई प्लेटफार्म नहीं था सरकार से बातचीत करने का कोई रास्ता नहीं था जो सरकार से बातचीत करने का एक माध्यम आया है और सिच्छामित्र जो है मानी योगी जी की मानी मोदी जी की नीतियों से खुश हो करके वहीं आज के महास सम्मेलन में पहुँचे केंद्री मंतरी कौशल किशो ने प्राइम टीवी से खास बात चीत करते हुए क्या कुछ का आईए आपको सुनाते हैं पहली बात तो सिच्छा मित्र किसी मांग को लेकर के नहीं है। जो नीतियां हैं उनका समर्थन करने के लिए और उनके साथ मिल करके केंद्र में मोदी जी की सरकार से और उत्तर प्रदेश में योगी जी की सरकार से पूरी तरीके से मिल करके उनका समर्थन करने सरकार की नीतियों को पूरी तरह से लागू करने के लिए सिच्छा मित्र यहां पर आज 81 हो करके सम्मेलन कर रहे हैं कि हम योगी जी की सरकार की और मोदी जी की सरकार की सारी नीतियों को जमीन के नीचे तक के ग्राउंड रिलेविपन ले जाने का काम करेंगे सिच्छा मित्र पूरी तरीके से समर्थन करने का काम करेंगे महास सम्मेलन में पहुँचे यूबी कैबिनेट मंत्री संजन निशाद ने प्राइम टीवी से एक खास बातचीत में सिच्छा मित्र हमारे भी मित्र और क्या कुछ का चलिए आपको सुनाते हैं सिच्छा मित्रों ने कोई बांग नहीं रखी आज केवल योगी योगी आदितना जी की कि अहैं प्रद्वारत्य भारत जिख्षित उत्त्र परडेश का समर्थन करने आएं विश्वास दिलाने आएं कि सिच्छा मित्र योगी जी के साथ है पर देश सरकार के साथ हैं आज इस बात का समागम का कईवल कर पर देखा जाए तो समाजवादी पार्टी डर गई 6 लाग करोड का बजट उत्तर परदेश में हमारी सरकार का 37 लाग करोड गलोबर इन्वेस्टर समिती में यहां पैसा इन्वेस्ट हुआ है आप समझे साथ गुना करीब पैसा यहां पर छे गुना इन्वेस्ट कर रहे हैं तमाम इन्वेस्टर तो इससे तमाम लोगों को लाखों लोगों को रुजगार मिलेगा इससे विपश परिसान हो गया सपा परिशान हो गई है इसलिए वह हंगामा कर रहे हैं जबकि सच यह है कि भीक्षित भारत विक्षित उत्तर परदिश बनने जाए के कैबिनेट मंत्री संजर निसाध हमारे साथ है आज सिक्षा मित्रों के महास्तमेलन मुख्यतिदी के तौर पर आप आए हैं अगर बात कि जाते इनकी मांगे हैं कि निमिति करन के तहट इनको पक्की नौकरी मिले इनके तमान मामों पर आप क्या कहेंगे मैंने बता दिया पिछली सरकारों की गलत नीतियों के सिकार हैं सिक्षा मित्र के साथ साथ हमारे में मित्र हैं और हम इनकी सबस्याओं के समाधान के लिए हम लोग की वकालत करेंगा मोदी जी अमिसाजी योगी जी का और इसी दिरुप से रहें और धिरे-दिरे संगर्स कर कर दिए और इनके तरह हमारी सरकार के साथ हम लों है और हम लों सरकार के साथ हम लों मिलके बात करें देश के अंदर में विकास और वोजगार के औसर वदान करने के लिए ग्लोबल इन्वेस्टमेंट समिट हुआ है और समझवादी पार्टी इस पे हमला बोल लई है किसमे जब से देखे हैं तमाम बयाना जनता ने उन्हें अशुकार कर दिया विपक्ष के वाद हंगामा करने के लाओ हम ने काम किया है हमारी काम को जनता ने सुकार किया है और उस से वदेश की विकास में वफ्तार और वोजगार के औसर्व वदान किये जाएंगे विदान परिशत के सदस्य पवन चौहान हमारे साथ है आज आप सिच्छा मित्रों के वहाद सम्मेलयन में अतिती के तौप पे आ हैं खुद आप सिच्छा जगत से जुड़े हुए हैं इ सिच्छक छेत्र में हो चुना परवंधन में हो और जिस तरह की जो बहुत सा डूटियां हो जैसे आपने देखा होगा सिच्छा मित्रों भर्चक के हिस्सा लिया तो हर एक तरीके की जो समाजी को न्याइक और देवसाथ होती है कुश्म में सेवा करते हैं तो इनकी सेवा क पूरा आपन दिया जाएगा और इनके संगठन के लोग भी चाहिएंगे साथ में वह भी अपनी समस्य आपनी तरीके से रखेंगे हम लोग उसके पूरी वाकालत करेंगे कि भारी हंगामे के बीच सदन की का वाई शुरुही वाज्यपाल महोद्या का अभी भासन हुआ उस है इस बयान पर आप क्या कहेंगे मुस्कों लगता है जब भी जब हारते हैं एलक्षण घबड़ी होती है और अभी जब सुरुबात ही हमारे 33 लाख करोड का जो हुआ बजट यह विस्वार डाजेशन नहीं कर पार है तो आप जी सरकार में इतनी बड़ी कोशिश करने के लगातार काम कर रहे हैं जहां पर देश होगी वहां पर देशित हैं हमारे इन्युश्मेंट भी होगा और उद्यों को लगाने के उद्यों को चलाने में सरकार हर तरीकस मदद कर रहे हैं इसलिए करोर का जो आया है तो आप इसास करिएगा हम तो लगता है पांट साल में हमारी दिसा उद्यों चेंज होगी प्रदेश की अगर बात की जैतों कहा गया ग्लोबल इंवेस्मेंट समिट में कि हर एक छेत्व में बहतरी आएगी तो बात की जैतों सिक्षा के छेत्व से आप प्लेस्मेंट बढ़ता है जब जाब बढ़ेगी तो नाहीस बात है कि हर बेक्षा के तरफ से भागेगा कि हम थोड़ी सिच्छा पाले और कहीं ने कहीं जाब पासे कि इसकील डवलेप्मेंट के लिए बढ़ा काम हो रहा है तो हर बचा स्कील चाहिए अब इसकील के लिए उनकों जाब मिलेगी यह बड़ी यह बड़ा काम होगा तो हमारे साथ विद्धान परिशत के सदस से पवन चौहान थे जिनका साफ तौर पे कहना है कि ग्लोबल इंवस्मेंट समिट से प्रदेश के अंदर में सिक्षा के छेतर में बेहतरी आएगी और प्रदेश के अंद सबकार के साथ तमाम नुमाईंदें भी आये बात कवी तो उत्तरफरेष सबकार की मंत्रीन मंत्री मंत्रीम करें थे क्या आता है उस्ता मैं लिग्षा देखिये दो disparate से सच्छा मित्र संग यह जो हमारा संजुक संगों का एक महा सम्मेलन था यह कारिकरम हम लोगों ने आयोजित किया माने मंत्री जी ने समय दिया था और आज इस कारिकरम में छे साल के बाद 12 जनौरी को प्रारम भुवाई को गार्डन में कि सरकार के प्रत्नित हमारे यहां आना करता हूं और जहां तक रही बात इससे हमें क्या मिलेगा और इसमें हमारी क्या समस्या थी तो समस्या हमारी जो थी वह है और समस्या जो थी उसी कहने उनको मांग पत्र दिया है भले ही उन्होंने सो नहीं किया है लेकिन मांग पत्र दिया है सिक्षा मित्र को मोलता आप चा यह अपनी समस्या का समाधान और समाधान की उमीद ले करके सिक्षा में तेहां था मानिय मंत्री जी ने उसको बहुत गोपनिय रखा है मैं उनकी बात को समझता हूं कि मानिय मुखमंत्री जी के कारिक्रम के बाद वो कारिक्रम घोसित होगा लेकिन मैं चाहूंगा कि इसमें जितने भी प्रतनित चाहे उत्तर प्रदेश सरकार के थे भारत सरकार के प्रतरीदी मानिय कोशल किसोर जी से अनुरोध है कि वह भारत सरकार के सोस्वी परधान मंत्री जी और वहां के ग्रे मंत्री जी से हमारी बात को रखते हैं उत्तर प्रदेश सरकार के जितने भी प्रतन की कारवाई शुरू हुई है पहला दिन था तो क्या आप चाहेंगे कि आप लोगी की समस्याओं को विधान सभा के पड़ल पर रखा जाए जी मैं तो चाहूंगा और आज देखिए विधान सभा का सत्र भी शुरू हुआ पहल भी सुरू हुआ है स्झामित्रों वा आज सरकार सनमभाद से यहीं समाधान की तरफ जाने का कारिक्रम भी प्रारंप कर दिया है और मुझे उमीद है कि जब भी हमने जिनजिन भी सरकारों में अधिवेशन किया असम्मेलन किया तो निश्यत रूप से सफल फरवरी कर रहे हैं और मुझे उमीद है कि आने वाले दिनों में सिक्षामित्र निश्चित रूप से अपने मुकाम को हासिल करेगा अगर उन्हें पूरा नहीं किया जाता है तो आगे आप लोगों कि क्या कदम होंगे बात फिर मुलाकात बात और फिर संबाथ करेंगे समेलन करेंगे अजवेसन करेंगे अपने बीच बुलाएंगे बार एखर बात करेंगे सरकार के प्रतिदियों से अपनी ध्यापन The से बात करेंगे और जब काम जब हमारे समस्याओं का समाधान निरंतरता में नहीं होगा तब उस पर हम विचार करेंगे तो हमारे साथ बेशिक सच्छामित्र संग के अध्यक्ष शूप शुक्मार सुकला थे जिनका साफ तोर पे कहना है कि हम अपनी मांगों को तमाम सरकार के मंत्रियों को ग्यापन के माध्यम से दे चुके हैं और हमें अपेक्सा है कि उस पर सरकार हमारे मामले पर ध्यान देगी कैमरमन विजय के साथ विभान सुप्राइम टिवी लखनो